दोस्तों, आप देख लीजिए, कैनेडियन विवाद में अब America की भी एंट्री हो गई है। America का कहना है कि कैनेडियन जांच एजेंसीज जो इन्वेस्टिगेशन कर रही है, भारत ने उसमें सहयोग करना चाहिए। दोस्तों, America और Canada की तो हम बात करेंगे आज के इस वीडियो में, लेकिन आपको सुनना पड़ेगा आज। आतंकवादियों की रक्षा करने के लिए रवीश कुमार, राहुल गांधी, ओवैसी, संविधान, supreme court, UN, UNSC, OIC, OPEC, America, Canada सब दिन रात खड़े हुए हैं। लेकिन हम हिंदुओं की रक्षा करने के लिए सिर्फ सिर्फ एक Modi है। इसलिए उस Modi को 2024 में वोट देकर हमने इन सनातन धर्म को मिटाने में लगी हुई शक्तियों को हराना है। रही बात दोस्तों America की, तो हम कहना चाहते हैं अगर ये भारत पर दबाव डालेंगे तो भारत के पास विकल्पों की कमी नहीं है, हमारे पास भी रूस के रास्ते खुले हुए हैं। अमेरिकी प्रेसिडेंट बाइडन बब्बा ने जितनी मेहनत की है, एक चुटकी में उस पर पानी फिर जाएगा। यूक्रेन का युद्ध तो आप हार रहे हो, कोई नहीं बचा सकता आपको, लेकिन अगर भारत से पंगा लिया तो दोस्तों इन गोरे देशों को चेतावनी है कि हमारी कहावत है, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, आपको क्या बनना है तय कर लीजिए। रही बात Canada की, तो Modi साहब पीएमओ में बैठे हैं डंडे को तेल पिला के। Canada की हर ईंट का जवाब भारतीय पत्थर से दिया जा रहा है। तो Canada का कहना है कि भारत ने जो एडवाइजरी जारी करी है वो गलत है, हमारा देश तो सुरक्षित है। तो भैया जी, जो सुरक्षा आपको दिख रही है वो अभी की बात है, Modi जी को भविष्य दिख रहा है। Modi जी घर में आग लगने के बाद कुआं नहीं खोदते हैं। रही बात दोस्तों, ये कैनेडियन लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जब ये कमजोर होते हैं तो ये छुपते किसके पीछे हैं? कॉन्स्टिट्यूशन के पीछे, फ्रीडम ऑफ स्पीच के पीछे, लोकतंत्र डेमोक्रेसी का हवाला देते हैं। और जब कुछ काम नहीं चलता तो बोलते हैं क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज, दुनिया मिटने वाली है, हमारा सहयोग करो। लेकिन दोस्तों आज आप देख लीजिए, Canada की बत्ती गुल होने वाली है। Canada के ट्रूडो बड़ी हवा फांकते रहते हैं, लेकिन इन्होंने खुद पिछले साल बोला था कि हमारे देश में जो green hydrogen, solar energy, wind energy में निवेश करेगा, उन कंपनियों को हम अगले पांच सालों तक सैंतीस बिलियन डॉलर के इंसेंटिव देंगे। ये तो भैया कह के निपट गए, लेकिन आज एक साल पूरा होने को है, कुछ भी प्रगति नहीं हुई, कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ। तो कंपनियां रोने धोने लगी कि हम क्या करें भैया जी, इन ट्रूडो ने कहा था कि हम सब्सिडी देंगे, तो भैया हम योजनाएं बनाने लगे, सारे प्रोजेक्ट बना लिए, अब भैया फाइनेंसिंग की व्यवस्था करनी है। तो ट्रूडो हमें ये तो नहीं बता रहे हैं कि भैया सब्सिडी कब, कितनी, कैसे मिलेगी। उल्टा आ बैल मुझे मार, भारत से Modi से लड़ने लगे, बड़ा पागल इंसान है। दोस्तों, एक तरफ ये कैनेडियन लोग हैं जो कि प्रदूषण की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन आप इनके काम देख लीजिए। अगर ये रिन्यूएबल एनर्जी में आज निवेश नहीं करेंगे तो भविष्य में इनके घरों में रोशनी कैसे होगी? इनके घरों की बत्ती गुल नहीं होगी तो क्या होगा? इनके घरों के बिजली कनेक्शन अगर नहीं कटेंगे तो क्या होगा, आप बताइए। जबकि दोस्तों कायदे से ट्रूडो ने Modi साहब से सीखना चाहिए था क्लाइमेट चेंज के लिए कैसे लड़ा जाता है, कैसे प्रोग्राम बनाए जाते हैं। सीख लेते Modi साहब से तो भैया जी इनके देश की कंपनियां आज इनको गालियां ना दे रही होती। लेकिन दोस्तों वो तो हमारे एक व्यूअर ने बहुत अच्छा कमेंट किया कि इस दुनिया में आज की डेट में तीन जोकर हैं, तीन जोकर। पहला तो भैया भारत में ही है राहुल गांधी, जिन्होंने भैया अपनी पूरी पार्टी को तबाह कर दिया। दूसरे जेलेंस्की हैं, जिन्होंने यूक्रेन को एक विकसित देश का पूरा विनाश कर दिया, शहरों को खेत बना दिया। और तीसरा सबसे बड़ा जोकर है जस्टिन ट्रूडो, जो कि ऐसी हरकतों पर उतरा हुआ है जिनसे खालिस्तान भारत में तो कभी भी बनने से रहा, लेकिन Canada में खालिस्तान जरूर बनेगा, पक्के से बनेगा। और हाँ दोस्तों, कल 22 सितंबर से चालू होकर 6 अक्टूबर तक चलेगा महालक्ष्मी व्रत। उसके दौरान महालक्ष्मी जी के आदेश को आंकड़ों के माध्यम से पढ़ना सीख लीजिए, अपने आत्मनिर्भर कोर्सेज का अध्ययन पूरा कीजिए, ताकि महालक्ष्मी जी के मार्गदर्शन में आगे बढ़कर आप जीवन पर्यंत मुनाफा कमा पाएं।